दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे नवंबर 2020 में जिस कंपनी का आईपीओ निकला हुआ था, जिस फार्मा सेक्टर का एक कंपनी है जिसका आईपीओ निकला हुआ था और उस कंपनी का नाम है gland pharma limited, राइट। तो यहाँ पे काफी हायर प्राइस में लोगों का पैसा वहाँ पे फंसा हुआ है और यहाँ पे काफी ज्यादा टेक्स्ट आया हुआ था कि उसमें हम लोग को एक्चुअली में क्या करना है। ऑलरेडी हम लोग बहुत हायर प्राइस में उसको एक्योर किए हैं, तो मैं बोला कि राइट इसके ऊपर तो वीडियो जरूर बनाना चाहिए। और अभी के सिचुएशन में जिस हिसाब से रिवर्सल का संकेत दे रहा है वो किस बेसिस में बोल रहा हूँ, किस प्रॉस्पेक्ट में बोल रहा हूँ, उसके ऊपर मैं बात करूंगा। लेकिन आज फॉर the practice हम लोग उसका फंडामेंटल और फाइनेंशियल भी चेक करना बनता है, सो that हम लोग के पास जो भी स्टॉक हो वो एक कॉन्फिडेंस के साथ होना चाहिए, एक फ्यूचर ओरिएंटेड बिल्कुल होना चाहिए। तो बीट बाय बीट आखिर तक वीडियो को जरूर देखिएगा, सो that आपके पास जो भी इंफॉर्मेशन रहे वो कंप्लीट रहे और अच्छे से रहे, राइट। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ बात करने वाला हूं आज gland pharma limited के बारे में। तो आज फॉर the practice हम लोग चलते हैं इसका जो एनुअल रिपोर्ट है तो उसमें कुछ जो निष्कर्ष है, उसमें कुछ कंक्लूजन है, उसमें निकालने के लिए कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं कि ये जो gland pharma है एक contract manufacturer of injectable product, right, जो इंजेक्शन में यूज होता है तो वो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरर है और one of the largest manufacturer है। ऐसा नहीं है कि खाली इंडिया में है, एटलीस्ट इसका 60 से ज्यादा फुटप्रिंट है पूरा कंट्री में। मतलब आप लोग बोल सकते हो कि, माफ करना मैं थोड़ा गलत बोला, 60 कंट्रीज में इसका फुटफॉल है through out the world, right. तो यहाँ पे आप लोग को मैं दिखाना चाहूंगा कि जो इंजेक्टेबल प्रोडक्ट है उसका किस हिसाब से मार्केट बढ़ रहा है। तो सबसे पहले आप लोग को दिख जाएगा 268 करोड़ बिलियन डॉलर जो था आप लोग का 2014 में, वो 432 बिलियन डॉलर हो गया 2019 में, राइट। तो यहाँ पे आप लोग को दिख गया होगा कि इंजेक्टेबल प्रोडक्ट में कितना अच्छा यहाँ पे आप लोग को, को इंप्रूवमेंट आ रहा है in the global sense, right. और सबसे पहले जितना ओवरऑल के ऊपर देखा देख दिया जाए, बाकी के ऊपर देख लिया जाए, तो सबसे ज्यादा इंजेक्टेबल प्रोडक्ट में आता है because that is on the higher effect, right. तो यहाँ पे अगर बात किया जाए तो रेवेन्यू अगर जियोग्राफी वाइज आता है तो maximum to maximum United States से आता है। और आप लोग को पता है कोई भी कंपनी अगर बाहर का पैसा अंदर लाता है, डॉलर पे कमाता है, राइट, तो यहाँ पे आप लोग को एक रॉ भाषा में बोल दिया जाए कि उसके पास काफ़ी अच्छा मार्जिन आता है, राइट। और यहाँ पे 17% के आसपास का इंडिया में भी बिकता है और यहाँ पे रेवेन्यू आता है, आप लोग बोल सकते हो। और यहाँ पे ये बी टू बी सेगमेंट में मैक्सिमम टू मैक्सिमम काम करता है, राइट। ये जो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरर है ये मैन्युफैक्चरिंग करके एक कंपनी के साथ जो टाइप है उसके साथ वही उसके बाद जाके मार्केटिंग करता है। तो मार्केटिंग का टेंशन उतना ज़्यादा है उसका है नहीं, मैन्युफैक्चरिंग है, मैन्युफैक्चरिंग के साथ साथ ये काम करेगा, इसका निश के ऊपर ये फोकस करेगा, दूसरों का निश के ऊपर दूसरे लोग फोकस करेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप लोग दिख गया होगा कि बी टू बी सेगमेंट में इसका 95.9 है, लगभग 96% का इसका रेवेन्यू आ रहा है। तो उसका बिजनेस मॉडल वाइज हम मेरे को बहुत ही शानदार बिजनेस मॉडल लगता है। और आज पर दिस आज पर दिस बिजनेस मॉडल, मेरे मेरे हिसाब से इस कंपनी को बहुत ही आगे का जर्नी, बहुत ही लंबा जर्नी इसको तय करना है। लेकिन जो प्राइस है वो आप लोग के पास कितना फेवरेबल है, कितना नॉन फेवरेबल है, अभी हम लोग बात करेंगे। उससे पहले हम लोग जा चल जाते हैं एक बार हम लोग को फंडामेंटल देखने के लिए। तो 35,723 करोड़ का एक कंपनी है जो कि एक आप लोग बोल सकते हो कि लार्ज कैप कंपनी है, राइट। और यहाँ पे आरओसी दिखेगा 30.2%, बहुत ही हेल्दी आरओसी है। अगर यहाँ पे पीएस कंपैरिजन किया जाए तो यहाँ पे टोटल आरओसी को देखा जाए तो यहाँ पे आप लोग को ग्लैंड gland pharma का हालांकि दिया गया नहीं है, तो यहाँ पे आरओसी के हिसाब से टॉप में आ जाएगा gland pharma, राइट। और यहाँ पे आरओई देखोगे अगर 20 से ज़्यादा है, 20 से ज़्यादा है, 23.4%, तो यहाँ पे इसीलिए मैं आरओई देखा रिटर्न ऑन इक्विटी, बिकॉज इसका डेट काफ़ी कम है, 4.07 करोड़ का खाली डेट है, 35,000 के सामने 4 करोड़ का डेट बहुत ही कम दिखता है। और यहाँ पे डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है 0.00, थोड़ा बहुत आएगा, आ सकता है, लेकिन दो डिजिट से पहले नहीं आ रहा है, that's why it is 0.00। और प्रमोटर होल्डिंग काफ़ी अच्छा खासा है 58.4% के हिसाब से, और प्लेज परसेंटेज कंप्लीटली जीरो है। तो आज पर तो शेयर होल्डिंग आप लोग बोल सकते हो कि इसमें काफ़ी अच्छा, आप लोग बोल सकते हो कि बहुत अच्छा स्टेक होल्डिंग है। और इन्वेस्टर्स में जाके जाके अगर आप लोग चेक करते हो तो उतना ज़्यादा यहाँ पे इंफॉर्मेशन नहीं दिखेगा, राइट। तो यहाँ पे अगर बात करूंगा मैं प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट की, तो यहाँ पे 2016 से 2020 के बीच में अगर आप लोग देखोगे तो कंसिस्टेंटली ग्रोइंग प्रॉफिट तो नहीं दिखेगा, थोड़ा सा फ्लैट तरीका का दिखेगा। तो यहाँ पे 452 जो 2019 में था, यहाँ पे तबड़तोड़ के हिसाब से यहाँ पे 773 करोड़ का प्रॉफिट दिख गया है मार्च 2020 में। तो अभी के लिए जिस सिचुएशन में यहाँ पे कंपनी मूवमेंट कर रहा है तो वहाँ पे हम लोग को 2021 का जब भी रिजल्ट निकलेगा तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट दिख सकता है, राइट। और यहाँ पे भी अगर, अगर आप लोग देखोगे कि जून 2020 हो गया, सितंबर 2020 हो गया, दिसंबर 2020 हो गया, अच्छा खासा रिजल्ट शो किया है। टू थाउजेंड, जैसे कि 2020 सितंबर में बहुत अच्छा खासा किया था, टू, 219, उसके बाद थोड़ा सा घटा हुआ है, दैट इज 204 करोड़ का, राइट। और यहाँ पे कैश फ्लो के हिसाब से कंपनी का हेल्दी कैश फ्लो है, 697 करोड़ का कैश फ्लो था लास्ट 3 साल में, और लास्ट 5 साल का बात किया जाए तो 1090 करोड़ का आप लोग को दिख जाएगा, करेक्ट। और यहाँ पे मैं चल, चलता हूँ सीधा टेक्निकल एनालिसिस पे। तो अभी के सिचुएशन पे यहाँ पे वन डे चार्ट में एक काफ़ी ज़्यादा गिरावट दिखा हुआ है, और इस गिरावट को अगर नज़र में रखते हुए अगर वन वीक के हिसाब से बात किया जाए तो यहाँ पे क्रॉसओवर करने के लिए कोशिश जरूर कर रहा है। और वन मंथ के हिसाब से बात किया जाए तो ज़्यादा इसमें चार्ट बना हुआ नहीं है, बिकॉज आप लोगों को जैसे पता है कि एनएसई में इसको टाइम स्पेंड किया हुआ बहुत ही कम टाइम हुआ है, तो इसमें वन डे के चार्ट के हिसाब से ही हम लोग को एक नजरिया, एक एस्टिमेशन निकालना होगा। तो आज पर दिस यहाँ पे जिस हिसाब से इंटेंसिटी है, जिस हिसाब से जिस स्लोप में इंटेंसिटी है, तो ये जो इंटेंसिटी है ज़्यादा टाइम तो टिक नहीं सकता है। तो यहाँ पे इस सेगमेंट में एक रिवर्सल का संकेत हो रहा है। रिवर्सल नहीं होगा तो कम से कम एक कंसोलिडेशन मोड में ये कंपनी का जो स्टॉक है जा सकता है, करेक्ट।
अगर इसका मल्टीबैगर पैटर्न के हिसाब से बात करोगे तो यहाँ पे आप लोगों को कुछ उतना दिखेगा नहीं। अगर वन डे के हिसाब से देखा जाए तो अभी भी इसका जो 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के नीचे ही काम कर रहा है। तो अभी के लिए हम लोग का जो जिस हिसाब से सिचुएशन है तो यहाँ पे अगर हम लोग थोड़ा सा बाइंग कर सकते हैं, थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, देन जब भी यहाँ पे ओवर यहाँ पे जो क्रॉसओवर होगा तो दिस ब्लू लाइन, तो यहाँ पे आप लोग के काफ़ी ज़्यादा लंबा मुनाफा दिख सकता है। मैं वन डे के चार्ट के हिसाब से बात कर रहा हूँ तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। और यहाँ पे जो अगर मैं बात करूँगा कैंडलस्टिक की, जो कि हम लोगों को काफ़ी मदद करते हैं, बहुत ही अच्छा आप लोग जो कंक्लूजन निकाल सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जितना सारा रेड कैंडल बना हुआ है, आप लोग देख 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 रहे होंगे कि यहाँ पे जो रेड वॉल्यूम है, जो वॉल्यूम है वो धीरे धीरे घटते जा रहा है। तो मार्केट का जो प्राइस है उसमें गिर रहा है, लेकिन यहाँ पे जो वॉल्यूम है वो घटते जा रहा है। इसका मतलब है कि थोड़ा सा कंसल्टेशन के बाद यहाँ पे मूवमेंट ऊपर की तरफ आ सकता है। और दूसरी बात यह है, जितना सारा उसके बीच में ग्रीन कैंडल बना हुआ है तो उसके साथ अच्छा खासा वॉल्यूम सपोर्ट में है। तो ये एक रीजन है, यहाँ पे एक रिवर्सल दिख सकता है। इस रिवर्सल को अगर आप लोग रिस्पॉन्ड करते हो देन आप लोग को एक काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा दिख सकता है in the case of the short term, correct. और यहाँ पे मैं बात करूँगा अगर जो डाइवर्जेंस की, तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ डाइवर्जेंस नहीं दिखा हुआ है, तो आप लोग को उस हिसाब से कोई वरी होने का जरूरत नहीं है। और निफ्टी के साथ कोरिलेशन भी यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा बिकॉज ऑफ ये स्मॉल टाइम यहाँ पे निफ्टी में जो एनएससी में यहाँ पे स्पेंड किया हुआ है। और यहाँ पे अगर बात किया जाए हाइकेन एंड स्टॉकेस्टिक आरएसआई की, ऑलरेडी ओवरसोल्ड जोन में जा चुका है, थोड़ा सा ग्रीन सिग्नल आने का तैयारी में है। तो यहाँ पे अगर लेवल के ऊपर बात किया जाए तो यहाँ पे कैंडलस्टिक में अगर आप लोग देखोगे मैक्सिमम टू मैक्सिमम इसका जो गिरावट हो सकता है दैट इज योर आप लोग का 2073, उससे ज़्यादा नीचे गिर नहीं सकता। और ये भी एक अच्छा लेवल है। तो यहाँ पे जो अभी जो टू इक्कीस सौ तीस के आसपास का जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है, तो 2130 भी आप लोग का एक अच्छा खासा एंट्री लेवल हो सकता है। तो उसके उससे ऊपर भी आप लोग निश्चिंत रह गए, आप लोग वहाँ पे काम कर सकते हो। लेकिन अगर दो हज़ार सत्तर, दो हज़ार, अ, सत्तर से 2050 के बीच में अगर कभी भी आता है तो यहाँ पे अगर आप लोग एंट्री लेते हो तो काफ़ी अच्छा रिस्क एंड रिवार्ड रेशियो के बीच में आप लोग को मुनाफा दिख सकता है। और यहाँ पे जिस हिसाब से मैं आप लोग को बोला ओवर सोल्ड जोन में ऑलरेडी चल रहा है, तो ओवर सोल्ड जोन में जा रहा है मतलब आप लोग को एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। अभी के लिए आप लोग उतना तो सेफ हो कि यहाँ पे ज़्यादा बाइंग नहीं हुआ है। तो आज पर दिस ये जो लेवल है आप लोग एंट्री कर सकते हो। अगर 2050 तक आप लोग वेट कर सकते हो तो या और भी अच्छी बात हो सकती है। तो ये था gland pharma के फंडामेंटल एंड टेक्निकल एनालिसिस। तो आप लोग को चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, जितना भी हायर प्राइस हो जाए वहाँ से उसको भी क्रॉस कर सकता है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। फॉर द लॉन्ग टर्म ये कंपनी, ये जो स्टॉक है काफ़ी अच्छी है। और आप लोग को अगर आईपीओ लिए हो या हायर प्राइस में लिए हो तो आप लोग का डिसीजन बिल्कुल सही है, बट एक जो प्राइस का लेवल होता है उसमें थोड़ा सा गलत हो गया, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर नीचे की तरफ आप लोग एंट्री करते हो धीरे धीरे करके, थोड़ा एसआईपी करके, तो आप लोग को फॉर द लॉन्ग टर्म एक अच्छा खासा मुनाफा दिख सकता है। तो ये वाला वीडियो कैसा लगा मेरे को एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, दोस्त लोग के साथ शेयर करना जो लोग Gland Pharma में ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, ताकि उन लोग को भी कुछ इन्फॉर्मेशन मिल सके इसके ऊपर। और कौन सा स्टॉक के ऊपर आप लोग वीडियो चाहते हो वो भी मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। और अच्छा लगा तो जरूर बस लाइक करना, लाइक करने से आप लोग का जो प्यार है वो मेरे को मिलता है और आप लोग का हौसला मेरे को मिलता है। और कहीं पे गलती लगा, कहीं पे गलत मैं बात किया या कुछ भी मैं गलत यहाँ पे कुछ भी बोला, तो मेरे को वो भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, सो that मैं अपने आप को डेवलप करके आपको ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू ऐड करने के लिए कोशिश कर सकता हूँ, राइट। तो ये था आज के लिए Gland Pharma का फंडामेंटल एंड टेक्निकल एनालिसिस। तो अगले वीडियो के लिए मेरे को इजाज़त दीजिए। Thank you.